हेलो एवरीवन, आप सभी का इस चैनल पे स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि हम लगातार प्रैक्टिस सेट लेकर के आ रहे हैं। अभी आपका इंडियन ज्योग्राफी का पार्ट चल रहा है, उसी कड़ी में आज एक और प्रैक्टिस सेट लेकर के आया गया है। बीच में कुछ डिले हो गया था, कोई बात नहीं। तो क्या है कि अब इसमें हम लोग देखेंगे आज कि हम लोग हिमालय क्षेत्र पढ़ रहे थे, हिमालय की कुछ घाटियों के बारे में पढ़ लिया, नदी घाटियों के आधार पर उसका वर्गीकरण पढ़ लिया, और भी तमाम हम लोग बातें जितने भी जाने इसमें कि हिमालय के बारे में पूरा देखें, और इसके बाद कैसे कैसे इसका भौतिक विभाजन हुआ, कैसे कैसे नदी घाटियों के आधार पर इसका विभाजन हुआ, कौन कौन से हिमालयी श्रेणियाँ थीं, और जैसे कि और उसका उत्तर से पश्चिम, सॉरी पूरब से पश्चिम दिशा में, उत्तर से दक्षिण दिशा में लगाने का क्रम, तमाम बातों को हम लोग देख चुके हैं। ठीक है, तो इसी में आज हम लोग तो कुछ इसी का पार्ट्स का क्या मिसलेनियस लेकर के आ रहे हैं, जो कि आपके लिए क्या होगा, काफी इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे, ये सारा चीज बता दिया गया है, जरूरत पड़ेगी तो फिर इसको हम लोग देख लेंगे। ठीक है ना, आज हम लोग देखते हैं कि हमारे पास हम्म ठीक है, भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है। इसमें कहा जा रहा है कि भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है। ठीक है ना, तो उत्तरी सीमा पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या अरावली है, क्या हिमालय है, कि नीलगिरी है, कि मैकाले है। मैकाले नहीं, मैकाल है। ठीक है, लॉर्ड मैकाले नहीं, मैकाल है, है ना, मैकाल, मैकाल श्रेणी है ना, मैकाल है। भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है? अब जो मैप देखा होगा उसको तो ये पता ही है कि अरावली कहाँ है, हिमालय कहाँ है, नीलगिरी कहाँ है, मैकाल श्रेणी कहाँ है ना। उत्तरी सीमा में क्या अरावली है कि हिमालय है कि नीलगिरी? नीलगिरी तो दक्षिण भारत में तो होगा नहीं। मैकाले आपका इस साइड में पड़ जाता है, यानी कि अगर ये वाला रेंज देंगे तो ये मैकाल पड़ जाता है, तो ये भी उत्तर नहीं है। अरावली तो यहाँ पे पड़ जाएगा आपका पश्चिम साइड में। तो इसका राइट आंसर जो होगा हिमालय होगा। क्या होगा? हिमालय होगा। कई बार हम चर्चा कर लिए हैं कि जो भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है, तो हिमालय पर्वत जो है आपका उत्तर में। मैंने बताया था कि ये जम्मू कश्मीर से लेकर के लद्दाख वाले एरिया से लेकर के नामचा बरवा तक पूरा फैला हुआ है और लगभग ये 2500 किलोमीटर के आसपास है, है ना।
और इसकी जो चौड़ाई है ये भी बताया गया था 400 किलोमीटर जो है जम्मू कश्मीर में है। और अरुणाचल प्रदेश में जो है कि इसकी चौड़ाई जो है मात्र 150 किलोमीटर के आसपास है। तो ये सारा चीज आप लोगों को बताया जा चुका है, ठीक है। चल अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है। अब देखिए हिमालय पर्वत किस प्रकार का पर्वत है, और ये हम लोग पढ़ भी चुके हैं कि क्या यह ज्वालामुखी पर्वत है? अ, नहीं। ब्लॉक पर्वत है? नहीं। अवशिष्ट पर्वत है? नहीं। अवशिष्ट में क्या आता है? अरावली आता है। क्या आता है? अरावली आता है। और ब्लॉक में आपका क्या आ जाएगा? पश्चिमी घाट आ जाता है, पश्चिमी घाट आ जाएगा आपका। और बलित पर्वत में क्या होगा, जिसको हम लोग कहते हैं मोड़दार पर्वत, मोड़दार पर्वत। और ज्वालामुखी पर्वत का क्या होता है कि ये जैसे कि आर्कियन वगैरह चीजें देखने को मिलती है, आर्कियन चट्टाने वगैरह ये जो भी होता है वो ज्वालामुखी से है। दक्कन ट्रैप भी ज्वालामुखी से ही जैसे देखा जाता है, तो ज्वालामुखी से दक्कन ट्रैप लावा वगैरह से निर्माण हुआ है दक्कन ट्रैप तो भी है ना। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं दक्कन ट्रैप, है ना, दक्कन ट्रैप। तो इसमें कहा जा रहा है कि हिमालय एक बलित पर्वत है, मोड़दार है और बलित पर्वत है। बलित पर्वत का मतलब मोड़दार ही होता है, है ना। यानी कि ये एक फोल्डेड माउंटेन है। कैसा है? एक फोल्डेड माउंटेन है। अब आपको पता है कि फोल्ड कब होगा कोई, अगर मान लीजिए ये हमारे पास एक पेज है तो इस पेज को फोल्ड कब होगा? जब दोनों तरह के से फोर्स यानी कि दबाव पड़ेगा तो ये क्या हो जाएगा, ये ऐसे उठता हुआ चला जाएगा, है ना। यानी कि फोर्स इधर से भी और फोर्स इधर से भी, तो यही एक जो संरचना का निर्माण हो रहा है ये फोल्डेड माउंटेन का हो रहा है, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा, जो आज हिमालय है वहां पे पहले क्या था, वो पूरा तैतीस सागर सागर से भर था वो। तो उसमें क्या हुआ कि धीरे धीरे अवसाद जमा हुए और एक फोल्डेड माउंटेन की तरफ जैसे दोनों तरफ से दबाव पड़ा, यूरेशियन प्लेट और इधर से इंडियन प्लेट का जैसे दबाव पड़ा तो वो उसका किनारा वाला हिस्सा क्या हो गया, उठ गया, है ना। तो वही हिमालय का रूप ले लिया, ठीक है। तो ये मैं सारा कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। जो लोग भी नए हैं जाकर के पुरानी वीडियो को देखें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बलित पर्वत। क्या हो जाएगा, बलित पर्वत। चलिए बात करते हैं अगला कि भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है। तो भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ध्यान से रखिएगा यहाँ पे गलतियां होती है, ठीक है ना, यहाँ पे गलतियां होती है।
क्या गलती होती है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी और पूरे विश्व की सबसे ऊंची चोटी, बच्चा ध्यान से नहीं पढ़ता है, और अगर माउंट एवरेस्ट दिया होता तो माउंट एवरेस्ट टिक करके चला आता है, लेकिन हमें ये चीज ध्यान देना है कि पूछा क्या जा रहा है, है ना, कि आप विश्व के बारे में पूछा जा रहा है कि भारत के बारे में पूछा जा रहा है, है ना। तो याद रखिएगा ये भारत के बारे में पूछा जा रहा है, तो क्या कामेत है, क्या नंदा कोटा है, ये क्या हो गया जी, नंदा, नंदा देवी है, तो नंदा देवी तो होगा नहीं, कामेत होगा नहीं, नंदा देवी ये भी नंदा कोटा होगा नहीं। गाडविन आस्टिन जो है ना, गाडविन आस्टिन को हम लोग केटू भी कहते हैं। क्या कहते हैं? केटू गाडविन आस्टिन के नाम से जाना जाता है। अगर इसका पुराना नाम पूछ लिया जाए, ध्यान रखिएगा इसका पुराना नाम क्या है, पुराना नाम अगर पूछ ले एग्जाम में तो याद रखिएगा कृष्णागिरी, कृष्णागिरी है ना, कृष्णागिरी। क्लियर है? तो भारत में सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? गाडविन आस्टिन, जिसको हम लोग केटू के नाम से भी जानते हैं, याद रहेगा। और ये कहां पे देखने को मिलेगा, किस श्रेणी में? तो काराकोरम श्रेणी में। कहां देखने को मिलेगा? काराकोरम श्रेणी में। जब एक बार आप मैप देखेंगे फिर से तो वहां काराकोरम श्रेणी आपको दिख जाएगा, यानी कि जो ये हमारा ऊपर वाला एरिया है यहीं पे आपको केटू देखने को मिल जाएगा काराकोरम श्रेणी में, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आज ज्यादा लेकर के आए हैं इसलिए ज्यादा एक्सप्लेनेशन आज नहीं करेंगे, है ना, और कुछ चीजें क्वेश्चन में ही हम एक्सप्लेन कर देंगे। भारत में हिमालय की सर्वोच्च चोटी, अब ध्यान रखिएगा ये हिमालय की सर्वोच्च चोटी पूछ रहा है ना, तो हिमालय कहां से कहां से फैला हुआ है? हिमालय आपका फैला हुआ है इधर जम्मू कश्मीर से लेकर के लद्दाख एरिया से लेकर के नामचा बरवा तक। कहां तक? नामचा बरवा तक। तो हिमालय में नंदा देवी भी आता है, हिमालय में क्या आता है? नंदा देवी भी आता है, नंगा पर्वत भी आता है, कंचनजंगा भी आता है, धौलागिरी भी आता है। तो भारत में हिमालय की सर्वोच्च चोटी अगर देखेंगे तो देखिए हिमालय में तो माउंट एवरेस्ट भी है। क्या है? Mount mount Everest, mount Everest भी है, लेकिन ये भारत में नहीं है। ये कहाँ है? मैं बताया भी था, ये नेपाल में है। नेपाल और तिब्बत के बॉर्डर पे लगता है, एंड तिब्बत है ना। क्लियर हो गया। नंगा पर्वत तो होगा नहीं, ये मान लीजिए ये हमारा पूरा एक पर्वत है तो नंगा यहाँ पे है, उत्तराखंड साइड से इधर थोड़ा पड़ता है। उसके बाद कंचनजंगा, अब यहाँ देखिए ये सिक्किम की जो ये बॉर्डर लगी रहती है हमारी, ये सिक्किम पे, ये कंचनजंगा ही जो है आपका भारत का दूसरा सबसे बड़ा पर्वत है, भारत का दूसरा सबसे बड़ा पर्वत, और ऐसे विश्व में तीसरा सबसे बड़ा पर्वत। तो एक बार सीरीज याद रखिएगा, सबसे बड़ा पर्वत विश्व में देखा जाए तो माउंट एवरेस्ट होता है। इसकी ऊंचाई कितनी है? 8848.86 से मीटर में, है ना। और जो हमारे पास कंचनजंगा का हाइट होता है 8595 के आसपास या अंठानवे के आसपास माना जाता है मीटर में, है ना। दूसरे नंबर पे ये है। और ये जो है हमारे पास <clears throat> लग रहा है ये इसके बाद केटू की भी ऊंचाई इस, इस तरह से होती है, 8600 समथिंग कुछ होता है, है ना। तो याद रखिएगा 8000 समथिंग कुछ भी मान लीजिए 8006 के आसपास होता है, ठीक है ना। तो ये ऊंचाई उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्रम याद रखिएगा कि सबसे ज्यादा जो है आ, सबसे पहले नंबर पे माउंट एवरेस्ट है, जो कि भारत में ना होकर के नेपाल और तिब्बत में है। दूसरे नंबर पे क्या है हमारे पास, दूसरे नंबर पे आता है केटू, ये केटू की ऊंचाई है। तीसरे नंबर पे आता है हमारे पास क्या, सिक्किम, कंचनजंगा, जो कि सिक्किम भारत में स्थित है, ठीक है ना। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो आपको क्या पूछा जा रहा है कि हिमालय की सबसे सर्वोच्च चोटी क्या हो जाएगी, कंचनजंगा। क्या हो जाएगी, कंचनजंगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? ये तो कई बार पढ़ चुके हैं, ठीक है ना, गलत नहीं होना चाहिए, सब लोग इसका राइट आंसर करेंगे, सब लोग इसका राइट आंसर करेंगे। तो क्या सह्याद्री के नाम से जाना जाता है इसे, या इसे सह्याद्री के नाम से जाना जाता है, क्या इसे अरावली के नाम से जाना जाता है, क्या इसे हिमालय के नाम से जाना जाता है, क्या इसे सतपुड़ा के नाम से जाना जाता है? तो अरावली तो सबसे पुराना है, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, ये सबसे पुराना है। क्या है ये? सबसे पुराना है। सह्याद्री को तो हम पश्चिमी घाट कहते हैं। हिमालय, सतपुड़ा, सतपुड़ा भी नहीं होगा, ये इसी के रेंज में है, सतपुड़ा और विंध्याचली, सतपुड़ा, अरावली, ये सब उसी के समय निर्माण हुआ था। लेकिन हिमालय का जो काल है, हिमालय देखा जाए तो लगभग हम, हमको लग रहा है टू पॉइंट से लेकर के यानी कि 5.2 से लेकर 2.1 मिलियन वर्ष तक पहले जो है हिमालय का उत्थान देखा गया था। ये सबसे नवीन है। क्या है ये? सबसे नवीन है, है ना। अरावली तो 4 अरब वर्ष पूर्व पहले ही से सबसे पुराना है, अवशिष्ट पर्वत भी इसको माना जाता है, है ना। तो ये याद रखिएगा। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? हिमालय। हिमालय जो है सबसे नवीन पर्वत श्रेणी के रूप में जाना जाता है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है, निम्न निम्न में से कौन भारत का सर्वोच्च शिखर है। कौन भारत का सर्वोच्च शिखर है, ये हमें ध्यान देना है, है ना। ऑप्शन देख लीजिए, माउंट एवरेस्ट है, अभी मैंने बताया नहीं होगा। नंगा पर्वत होगा, भारत में है लेकिन सबसे ऊंचा नहीं है। नंदा देवी है, नहीं है, ये है, तो ये क्या हो जाएगा? कंचनजंगा। ठीक है, इस पे अभी मैं एक्सप्लेन किया हूं तो इस पे ज्यादा समय ना देंगे। अगला है, ध्यान रखिएगा, निम्न में से कौन सी हिमालय की पर्वत चोटी असम राज्य में स्थित है? असम में क्या है? क्या नंदा देवी है? नहीं, ये उत्तराखंड में। कहाँ है? उत्तराखंड में है। ये उत्तराखंड हो गया। नामचा बरवा कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ है जी? अरुणाचल प्रदेश में है, है ना। धौलागिरी कहाँ है? ये हिमालय में ही है, नेपाल में पड़ता है। कहाँ पड़ता है जी? नेपाल साइड में पड़ता है। कंचनजंगा ये कहाँ है? सिक्किम में। कहाँ है? सिक्किम में है, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा? कंचनजंगा। कहाँ है ये? सिक्किम में। कहाँ है? सिक्किम में। याद रहेगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसंनद से हुई है? और ये क्या है जी? तेबीज। तेबीज ओबीज क्या होता है? तेबीज नहीं होगा यहाँ, तैतीस होगा। क्या होगा? ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्या होगा? तैतीस होगा, तैतीस। और तैतीस ही इसका क्या है? राइट आंसर है। इंडो ब्रह्मा नहीं होगा भैया। शिवालिक, शिवालिक भूसंनद से हुई है? नहीं, ठीक है ना। गोदावरी से नहीं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तेबीज या तैतीस, ठीक है ना। तो इसका तैतीस नाम याद रखिएगा। अभी मैंने बताया था ना कि तैतीस में क्या हुआ, अवसाद का जमा हुआ, तो उसका क्या हुआ, धीरे धीरे हमारे पास विकास होता चला गया, उसमें अवसाद जमा होते गए और बाद में हिमालय का निर्माण हो गया। क्लियर है? चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में, हिमालय का पाद प्रदेश निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? हिमालय पर्वतीय प्रदेश मैंने बताया था, ठीक है ना। पर्वतीय प्रदेश में या हिमालय पार नहीं होगा जी, यहाँ पे देखिए मिस्टेक है, हिमालय पार होगा, है ना। हिमालय पार प्रदेश निम्न में से किसका नाम जाना जाता है? तो याद रखिएगा, महान हिमालय नहीं, पीर पंजाल नहीं, शिवालिक नहीं। तो इसका मैंने बताया था हिमालय पार जो होता है वो है ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय में तीन श्रेणी का नाम बताया था, काराकोरम, काराकोरम, उसके बाद है लद्दाख, लद्दाख, जास्कर, है ना। ये जो है आपके किस में आते हैं? ट्रांस हिमालय में आते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, option number A इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। चलिए, मजा आ रहा है ना? तो मजा आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में आंसर बताते रहिएगा सारे क्वेश्चन का, ठीक है। मैं समय दे रहा हूँ, ठीक, तो कंजूसी मत करिएगा, जरूर आंसर टाइप करिए इसका राइट आंसर क्या होगा, है ना। चलिए अब बात करते हैं हम कि नंदा देवी स्थित है। नंदा देवी कहाँ स्थित है? अभी मैं इसका जिक्र किया था कि क्या ये हिमाचल प्रदेश में है? नहीं जी। क्या ये नेपाल में है? नहीं। सिक्किम में है? नहीं। उत्तराखंड में है? जी हाँ, उत्तराखंड में क्या है? नंदा देवी है। अभी इसके पहले वाले स्लाइड में मैंने बताया था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। निम्नलिखित में हिमालय पर्वत का पदीय प्रदेश, ये तो मैं क्वेश्चन बता चुका है। पर्वतीय पदीय प्रदेश क्या है? शिवालिक कहाँ है? शिवालिक। तो ये भी हम लोगों ने क्या है कि इसका आंसर देख लिया है, ठीक है। ये क्वेश्चन मजेदार है, ध्यान से लगाइएगा, है ना, इसको ध्यान से पढ़ करके लगाइएगा। पंजाब हिमालय कहाँ से कहाँ किस नदी के बीच पाई जाती है? कुमायूं, नेपाल, असम। और ये क्वेश्चन मैं कई बार करा चुका हूँ, किसी का गलत नहीं होना चाहिए। आज मैं इसी का ओवरऑल पूरा मिसलिनियस लेकर के आया हूँ, कुछ नए क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाएंगे, है ना। तो देखिएगा कि पंजाब हिमालय, मैंने बताया था पंजाब जो है सतलज से काली है, नहीं, सिंधु से सतलज है, तो ए का तो थ्री हो गया। हुमायूं कहाँ से है जी? सतलज से काली है जी। नेपाल कहाँ से है? काली से तीस्ता है। और असम कहाँ से? तीस्ता से दिहांग ब्रह्मपुत्र हो जाएगा। तो ए का थ्री देख लीजिए, तो ये दोनों तो कट गया, दो बच गए। बी का वन देख लीजिए, बी का वन किसमें है? ये, तो ये राइट आंसर है। सी चेक कर लीजिए, वो सही होगा। सी का चार और डी का दूसरा, डी का दूसरा, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। तो देखिए उनको तो मजा आ रहा होगा जो पहले के वीडियो सारे देख चुके हैं, ठीक है ना। और कुछ लोग नए होंगे तो उनको लग ही नहीं रहा होगा ये क्या चल रहा है, है ना। तो उन लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि जो वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं, प्रीवियस वीडियो जा करके देखिए, तब ये पूरा समझ में आएगा। और ये पूरा मैं अच्छे से एक्सप्लेन किया हूं वहां पे, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच होती है। हिमरेखा जो है पूर्वोत्तर साइड में देखने को मिलता है, पूर्व में तो पूर्वोत्तर में नहीं, पूर्व में देखने को मिलता है।
तो क्या ये चौवन सौ से छह सौ है, चार से पैंतालीस सौ से इतना है, पैंतालीस सौ से पश्चिम में तो होगा नहीं, पश्चिम वाला तो काट दीजिए, पश्चिम वाला क्या करिए काट दीजिए, है ना। तो ये पश्चिम होगा नहीं, पश्चिम होगा नहीं, पूर्व वाला देख लीजिए तो चौवन सौ से नहीं है, ये है पैंतालीस है। ये एक फैक्ट है, याद रखिएगा। पैंतालीस सौ से छह हजार मीटर पूर्व में क्या देखने को मिलता है? हिमालय में हिमरेखा देखने को मिलता है। हिमरेखा जो है यानी कि बर्फ के चट्टान के रूप में देखने को मिलेगा आपको, ठीक है ना। हिम मतलब क्या होता है? बर्फ, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च चोटी है? थोड़ा सा गला दिक्कत आ रहा है थोड़ी सी, चलिए आती रहती है। निम्न में कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च चोटी है? अब संसार की दूसरी पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे संसार की दूसरी पूछ रहा है ना। तो संसार की पहली तो पता है सबको ना, पहली कौन है? माउंट एवरेस्ट है, तो एवरेस्ट तो है ही नहीं है। तो दूसरी कौन है? गाडविन ऑस्टिन यानी कि के टू। क्या हो जाएगा? यही राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि गाडविन ऑस्टिन कंचनजंगा तीसरे नंबर पे है। विश्व की पूछ रहा है ना, संसार की, तो संसार के तीसरे नंबर पे कंचनजंगा आएगी, भारत के दूसरे नंबर पे आएगी। तो ये ध्यान देना है, ठीक है ना। अगर संसार की दूसरा पूछेगा तो के टू गाडविन ऑस्टिन मारिएगा, है ना। और भारत का पूछेगा पहला तो भी के टू होगा, ठीक है ना। और भारत का दूसरा पूछेगा तो कंचनजंगा होगा। इसको गलत मत करिएगा, क्वेश्चन बहुत कंफ्यूज करता है यहाँ से, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है, काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम क्या है? अरे काराकोरम आ गया फिर से, याद आ रहा है ना, तो लगाइए। अगर गलत किए आप लोग तो सोच लीजिएगा। अभी मैं बताया हूं कि का पूर्व नाम क्या है। पूर्व नाम यानी कि काराकोरम। काराकोरम में क्या पाया जाता है? केटू। केटू के लिए इसका पूर्व नाम जा, जाना जाता है कृष्णागिरी, अभी मैं बताया हूं, ठीक है ना। कृष्णागिरी है, कृष्णगिरी नहीं है, कृष्णागिरी है, ठीक है। तो याद रखिएगा। सागर माता हिमालय को नेपाल में कहा जाता है। कहाँ कहा जाता है जी? सागर माता नेपाल में, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हिमालय श्रेणी क्षेत्र में मिलने वाली संकीर्ण अनुदैर्ध्य लंबी घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? हिमालयी श्रेणी में मिलने वाली संकीर्ण और अनुदैर्ध्य लंबी घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? ध्यान रखिएगा, बढ़िया क्वेश्चन है। आ, अगर इसको आ, संकीर्ण घाटियां अगर देखा जाए तथा अनुदैर्ध्य में देखा जाए तो ये सारा जो देखा जाता है ये दून उनके नाम से जानते हैं इसको, ठीक है ना। संकीर्ण भी होती है और अनुदैर्ध्य होती है, लंबी होती है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दून होगा, ठीक है। मर्ग कहाँ देखने को मिलता है? जम्मू कश्मीर वाले एरिया में आएगा, मर्ग वाला भी क्वेश्चन होगा तो, है ना। चलिए अगला बात करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी देखने को मिल गया ना, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाली छोटी घासों के मैदान को जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? देखिए छोटे घासों को हम लोग क्या कहते हैं? प्यार कहते हैं। क्या कहते हैं जी? प्यार कहते हैं, बुग्याल कहते हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसका राइट आंसर जो है हमारे हिसाब से जम्मू कश्मीर में छोटी घासों को प्यार या बुग्याल, है ना। इसको थोड़ा अभी स्टार मार्क करिएगा, ये अभी क्लियर नहीं हो पा रहा है कि थोड़ा बहुत मुझे डाउट है इस पे, ठीक है ना। तो इसको हम लोग कल देख लेंगे, है ना। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को उत्तराखंड में क्या जानते हैं? उत्तराखंड में इसको दून कहते हैं। क्या कहते हैं जी? इसको दून कहते हैं, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा, बुग्याल एवं प्यार नहीं होगा, दून कहते हैं। उत्तराखंड के लघु हिमालय में बताया था, जैसे पाटली दून, देहरादून, कोटली दून, है ना। तो इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा? दून। ये छोटे छोटे कुछ क्वेश्चंस है, ये फैक्ट है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? सतलज एवं काली, बताइए सभी लोग, अभी तो बताया गया है। सतलज और काली के बीच में क्या हो सकता है? पंजाब होगा? नहीं, ये तो सिंधु और सतलज के बीच में है, तो ये कुमायूं हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुमायूं। नेपाल कहाँ से होगा? काली से तीस्ता, तीस्ता से ब्रह्मपुत्र या दिहांग, ठीक है, असम होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. आज इतना तेजी से क्यों चल रहे हैं? क्योंकि केवल केवल प्रैक्टिस सेट करेंगे, सारा क्वेश्चन इसका थ्योरी बता दिया गया है, ठीक है ना। काली एवं तीस्ता नदियों के बीच बता दीजिए भाई, अभी तो बताया हूं। काली और तीस्ता, काली और तीस्ता क्या होगा? नेपाल होगा क्या? जी हाँ, नेपाल होगा। क्या होगा? नेपाल होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
किस हिमालयी चोटी को सागर माता कहते हैं? अभी मैंने बताया है कि माउंट एवरेस्ट को क्या कहते हैं, नेपाल ने, नेपाल में क्या कहते हैं? सागर माता के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इसका कुछ वन लीनियर फैक्ट भी आपको याद रखना है। वन लीनियर फैक्ट भी कभी-कभी क्या होता है कि आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो जाता है, याद रहेगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है एडमंड हिलेरी तथा तेंजिंग नोर्गे द्वारा विश्व के सर्वोच्च चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई? देखिए एडमंड हिलेरी और तेंजिंग का नाम आप लोग जानते होंगे। तो ये आ, ये जो है उन्नीस सौ तिरपन में क्या किए थे, उन्नीस सौ तिरपन में इस पर चढ़ाई किए थे, ठीक है ना। तो ये फैक्ट है, कुछ चीजें एकदम बिल्कुल क्या है कि फैक्ट ही पूछी जाती है। कई जगह पीसीएस में, कई स्टेट पीसीएस में फैक्ट पूछ लिया जाता है ना। इसको स्टैटिक जीके में भी ले सकते हैं, ठीक है ना। तो 1953 में और इसका कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये 1953 ही है कि कुछ और है, मेरे हिसाब से तो यही होगा, ठीक है। चलिए अगला है नंदा देवी चोटी है। नंदा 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 कहाँ की है भाई? कुमायूं। कुमायूं हिमालय कहाँ आता है? उत्तराखंड वाले क्षेत्र में। कहाँ आता है? उत्तराखंड वाले क्षेत्र में देखने को मिलेगा। तो नंदा देवी कहाँ मिलेगा? उत्तराखंड में। कहाँ देखने को मिलेगा? उत्तराखंड में। याद रहेगा ना? अगर याद है तो दबा के मारिए लाइक, है ना, ठीक है, क्योंकि मेहनत लगता है यहाँ पे आकर के खड़ा होने में, चिल्लाने में, है ना। वो आपका तो ये बनता ही है कि भाई लाइक कर दिया करिए कम से कम, है ना। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है? म्यांमार का नाम जानते हैं आप लोग, तो म्यांमार में ही अराकान योमा श्रेणी आपको मिलेगी, ठीक है ना। अराकान योमा श्रेणी कहाँ देखने को मिलेगा? तो म्यांमार में ही देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्या आ गया भाई? अच्छा ये अच्छा क्वेश्चन है थोड़ा, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन तो करा दिए आप, तो आपको लिए ये क्या है? हवा वाला क्वेश्चन है, धुआं है, छोटा क्वेश्चन हो गया है, हो गया कि नहीं? जम्मू कश्मीर में स्थित निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम होगा। ध्यान से देख लीजिएगा, वो कह रहा है यहाँ पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व मत लगा दीजिएगा, नहीं तो ऑप्शन उसमें सेट किया होगा, एग्जामिनर बहुत चालाक है, है ना।
तो पूर्व से पश्चिम जम्मू कश्मीर में स्थित। तो जम्मू कश्मीर में कौन कौन सा है? तो बात करते हैं, काराकोरम है, ठीक है। तो पूर्व से पश्चिम, तो पूर्व पूर्व पूर्व, तो सबसे ऊपर क्या होगा? काराकोरम होगा, यानी कि पश्चिम साइड में है ना। और इधर की तरफ आएंगे तो पीर पंजाल आपको देखने को मिलेगा लास्ट में, है ना। पूर्व से पश्चिम तो लास्ट में तीन देखने को मिलेगा। तो तीन देखिए किसी में है भाई, है पीर पंजाल पूरब से पश्चिम कह रहा है, तो पूरब से पश्चिम तो ऐसे होगा, है ना। तो यहाँ पे तो आपका ये ट्रांस है, ये आपका काराकोरम है, काराकोरम के बाद ये आपका ये हो गया लद्दाख, जास्कर, फिर पीर पंजाल, है ना। तो पीर पंजाल, तो ऐसे जाते हैं हम, काराकोरम श्रेणी हो जाएगा यहाँ पे सबसे उत्तर साइड में, ये बोल दिया है पूरब से पश्चिम साइड में। तो लद्दाख, जास्कर, काराकोरम, दो एक तीन, दो तो होगा नहीं, पीर पंजाल सबसे पश्चिम में क्या होगा? पीर पंजाल, उसके बाद जास्कर, दो एक तीन चार, दो एक तीन चार, है ना, नहीं दिख रहा है, दो एक तीन चार, है ना, दो एक तीन चार, लद्दाख श्रेणी और हमारे पास जास्कर श्रेणी। एक बार इसको हम लोग मैप से देख करके कंफर्म कर लेते हैं, है ना। एक बार हम लोग इसको क्या करते हैं, मैप से तुरंत देख लेते हैं फटाफट। ले ये थोड़ा इस सिस्टम का अलग ही रूल है, जल्दी जल्दी इसका स्लाइड आता ना, काम हो जाता, ठीक है। तब ये देखिए कहीं दिख रहा है जास्कर रेंज, उसके बाद काराकोरम रेंज। काराकोरम जो है सबसे, अगर देखा जाए इस हिसाब से तो उत्तर से पश्चिम है, तो पीर पंजाल, पीर पंजाल ये है, जास्कर ये है, लद्दाख कहीं इसी बीच में छिपा होगा, है ना।
मुंगेरी सृष्टि पीर पंजाल ये है, लद्दाख ये है, तो लद्दाख श्रेणी ये है, काराकोरम ये है। उत्तर से दक्षिण होना चाहिए। अब ये पूरब से पश्चिम बोल दिया है, पूरब से पश्चिम इसमें कहाँ से लगाएंगे आप लोग, है ना। मेरे हिसाब से पश्चिम इसको माना जाता है, तो पीर पंजाल है, जास्कर श्रेणी है, पीर पंजाल एक्चुअली में यहाँ पे श्रेणी दिखाई दे रहा है, जास्कर यहाँ दिखाई दे रहा है और काराकोरम यहाँ दिखाई दे रहा है। ये क्वेश्चन थोड़ा पूरब से पश्चिम नहीं होगा, उत्तर से दक्षिण होता तो सही हो जाता। हमारा जो सिस्टम है थोड़ा सा हमको लग रहा है रॉन्ग टाइप हो गया है। चलिए, उत्तर से पूर्व में तो हम नहीं बता सकते, और भी हिमालय श्रेणियां हैं जो उसको बताया जा सकता है, लेकिन इसमें जो है ये हाँ, यही था ना, तो इसमें जो है एक बार पूर्व से पश्चिम न करके इसको क्या कर लीजिएगा आप लोग, इसको आप कर लीजिएगा उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, अब उत्तर से दक्षिण लगा करके क्या करिए, इसको सेट कर दीजिए, क्योंकि पूर्व से पश्चिम तो होगा ही नहीं, क्योंकि वो उत्तर से दक्षिण इसको सजाया जा सकता है। अभी आपको मैंने मैप भी दिखाया है ना, तो इस क्वेश्चन में डिफॉल्ट है। इसके बाद तो मैं बताया हूँ कई बार कि काराकोरम क्या है, सबसे पहले नंबर पे है, दूसरे नंबर पे क्या है आपका, ऊपर से नीचे की बता रहा हूँ, पहला है काराकोरम, उसके बाद लद्दाख, उसके बाद जास्कर, उसके बाद पीर पंजाल, पीर पंजाल है ना। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपके स्क्रीन पे, भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी ये तो अभी बताया गया है भाई, तो क्या हो जाएगा, गाडविन ऑस्टिन, है ना। चलिए ये क्या है? कल्लू घाटी। ओ, कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है। कुल्लू घाटी ध्यान रखिएगा, क्या यह मध्य हिमालय और शिवालिक में है? शिवालिक में कुल्लू घाटी क्या करेगा? ये भी नहीं होगा। लद्दाख और पीर पंजाल में है, धौलाधर और पीर पंजाल में है, रणज्योति तथा नागटिब्बा, ये तो होगा नहीं। लद्दाख तथा पीर पंजाल में है। लद्दाख कुल्लू घाटी हिमाचल वाले प्रदेश क्षेत्र में देखने को मिलता है, तो लद्दाख वाले एरिया में तो हिमाचल प्रदेश नहीं मिलेगा, धौलाधर और पीर पंजाल हो सकता है, है ना। तो कुल्लू घाटी कहाँ होगा? धौलाधर और पीर पंजाल वाले साइड में देखने को मिलेगा। तो चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है उत्तराखण्ड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर। अब ध्यान रखिएगा, क्या बद्रीनाथ है, केदारनाथ है, कामेत है, नंदा देवी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये नंदा देवी ही है। क्या है? नंदा देवी जी जो हैं ये सबसे ऊंचे हैं, सबसे ऊंची है कहाँ की? तो उत्तराखण्ड के सबसे ऊंचे शिखर का अगर पूछा जाए तो सब उत्तराखण्ड में है, लेकिन इन लोगों की हाइट के अकॉर्डिंग इसको देखा गया है तो इसमें नंदा देवी की हाइट जो है सबसे ज़्यादा मानी जाती है, ठीक है, सबसे ज़्यादा मानी जाती है, ठीक। लगभग सात हजार से शुरू होता है, इतना मुझे एग्जैक्ट डाटा नहीं याद है, लेकिन नंदा देवी याद रखिएगा, ठीक है। अब इस टाइप के क्वेश्चन आएगा तो आपको फैक्ट पे चीजें को याद रखना पड़ेगा, है ना। शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है, और शिवालिक श्रेणी का ये तो कई बार हम लोग पढ़ चुके हैं सेनोजोइक में, सेनोजोइक हो या प्लायोसीन हो, ठीक है ना, प्लायोसीन, ठीक है ना, दोनों का नाम अगर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? अभी मैं बताया हूं कि कंचनजंगा जो है भारत के सिक्किम वाले राज्य में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, अरावली है। क्या है? अरावली है। अब ध्यान रखिएगा ये छोटे छोटे क्वेश्चन है, ये तो उसमें टाइम नहीं लगना चाहिए। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? हाँ ये बढ़िया है, ठीक है ना, ये क्वेश्चन में मजा आएगा, है ना। अरावली देखेंगे तो अरावली आपका तीन राज्य में बेसिकली देखने को मिलता है, राजस्थान, राजस्थान, हरियाणा, हरियाणा और गुजरात, है ना, गुजरात। और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली साइड में भी अरावली का क्षेत्र देखने को मिलता है। सतपुड़ा भी है, सतपुड़ा जो है बिहार तक फैली हुई है, है ना, छत्तीसगढ़ एरिया से होते हुए जाती है। तो ये भी तो एक में हो गई नहीं, एमपी में है, छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में हो गया, बिहार में भी, झारखंड में भी ये देखने को मिलती है, है ना, बिहार में बेसिकली। सह्याद्री है, ये तो आप लोग देखते ही होंगे कि गोवा तट से लेकर के, गोवा से लेकर के तमिलनाडु के कन्याकुमारी तट तक, कहाँ? तो गोवा आ गया, फिर कर्नाटक आ गया, कर्नाटक आ गया, केरला आ गया, तो ये भी केवल अकेले नहीं फैला हुआ है ना। तो हमारा बच क्या गया? अजंता। जी हाँ, अजंता जो है मात्र मात्र जो है ये महाराष्ट्र में फैला हुआ है। कहाँ? महाराष्ट्र में। और अजंता की गुफा आप लोग भी जानते होंगे, अजंता की गुफा, एलोरा की गुफा। तो अजंता सिर्फ सिर्फ महाराष्ट्र में है और यह केवल एक ही राज्य में है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन अच्छा था, ठीक है ना। तो याद रखिएगा इसका भी कि अरावली कितने राज्यों में फैला हुआ है, तो राजस्थान, हरियाणा, गुजरात और एक केंद्र शासित प्रदेश से बाउंड्री बनता है, वो है दिल्ली, है ना। इसके बाद हमारे पास अजंता बता दिया कि मात्र केवल एक राज्य में फैला हुआ है। और सह्याद्री जो है बच्चे, कि सह्याद्री जो होता है आप लोग याद रखिएगा कि यह गोवा तट से लेके यानी कि गुजरात से काठियावाड़ से लेकर के, काठियावाड़ भी तट होता है इसमें, गुजरात में है, तो काठियावाड़ तट से लेके कन्याकुमारी तक यानी कि जो हमारा मालाबार तट होता है, ये पूरा पश्चिमी घाट के अंतर्गत आता है, जिसको हम लोग सह्याद्री के नाम से जानते हैं। तो सह्याद्री को क्या बोलते हैं? पश्चिमी घाट बोलते हैं, पश्चिमी घाट बोलते हैं, याद रहेगा। तो सह्याद्री को हम लोग क्या बोलते हैं? पश्चिमी घाट बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हिमाद्री और सह्याद्री किससे संबंधित है, तो याद रखिएगा हिमाद्री को हम हिमालय बोलते हैं, ठीक है ना, हिमाद्री, ठीक। और यह सह्याद्री किसका है, तो ये पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। चलिए ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Ajanta. Ajanta जो है केवल एक राज्य में फैला हुआ है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ये है कि भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला, प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? ध्यान से देखिएगा, पर्वत तो वो अभी बलित में पूछ रहा है ना, तो अरावली है, अरावली फोल्डेड यानी कि बलित पर्वत है। तो एक तरीके से देखा जाए सबसे प्राचीन में क्या आ जाएगा आपका, तो सबसे प्राचीन इन सब में सबसे प्राचीन क्या होगा? अरावली होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो अरावली पर्वत का सबसे सर्वोच्च शिखर जो है गुरु शिखर होता है। क्या होता है? गुरु शिखर। तो गुरु शिखर जो है अरावली का सबसे सर्वोच्च शिखर है, यानी कि 1722 मीटर इसकी क्या होती है? ऊंचाई होती है गुरु शिखर की। कई बार एग्जाम में आया हुआ है। माउंट आबू जो कि राजस्थान में है, गुरु शिखर अरावली वाला जो क्षेत्र है ये राजस्थान में बेसिकली माउंट आबू में देखने को मिलता है, ठीक है। पूछा जाता है माउंट आबू कहाँ है, तो राजस्थान में है, ठीक है ना, अरावली के क्षेत्र पे, ठीक है ना। उसके बाद इसी का सबसे सर्वोच्च चोटी जो होती है गुरु शिखर होता है, जिसकी ऊंचाई पूछना होगा तो पूछ लेगा, लेकिन वैसे ऊंचाई भी याद रखिएगा। कुछ जो पर्वतों की ऊंचाई है वो फेमस होता है तो उसका नाम और उसकी ऊंचाई याद रखिए, तो इसका होता है 1722 मीटर, ठीक है ना। दोदा बेटा जो है और अमरकंटक है, अमरकंटक तो एमपी में होती है, ठीक है ना। अमरकंटक जो है एमपी में है। अमरकंटक से दो नदियां निकलती है, याद रखिएगा। कौन कौन सी नदी निकलती है? एक तो आपकी नर्मदा निकलती है, नर्मदा, और दूसरा निकलती है सोन, है ना, नर्मदा और सोन, ठीक है। नर्मदा नदी जो है यह एकमात्र एस्चुरी बनाती है। यह नदी क्या है? एस्चुरी बनाती है। सोन नदी क्या है? ये गंगा की सहायक नदी है जो कि दक्षिण से मिलती है। कहाँ से मिलती है? ये गंगा की सहायक नदी है, गंगा की सहायक नदी, सहायक नदी है ना। और ये जब आप देखे होंगे तो ये सोन नदी क्या होती है? ये दक्षिण से गंगा में मिल जाती है, ठीक है ना। ये दक्षिण से गंगा में मिल जाती है। और इधर से ये कहाँ से निकलती है ये? तो ये गंगा उत्तर प्रदेश में जब बहती है तो यहाँ मिल जाती है। ये निकलती है अमरकंटक से। कहाँ से निकलती है? अमरकंटक से, ठीक है ना। तो अमरकंटक से इसका ओरिजिन होता है, बहते हुए जा करके इधर मिल जाती है, ठीक है। तो नदी सिस्टम जब पढ़ेंगे तो इसी को पूरा अच्छे से भी वहां पे हम देख लेंगे, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा? अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो गुरु शिखर। क्या कहलाता है? गुरु शिखर। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पश्चिमी घाट क्या है? अभी मैंने बात ही कर रहे थे कि इस पे क्वेश्चन भी बन गया। पश्चिमी घाट जो है किस नाम से जानते हैं? कि क्या एक अवशिष्ट पर्वत है? नहीं। अरावली जो है ये अरावली का होगा। क्या होगा? अरावली अवशिष्ट पर्वत है और पूरा प्राचीन है। एक मोड़दार है? नहीं। हिमालय जो है मोड़दार पर्वत है, बलित पर्वत है।
एक भ्रंशगार कार है, क्या एक ज्वालामुखी पर्वत है? नहीं, जो प्रायद्वीपीय पठारी जो क्षेत्र होता है वह ज्वालामुखी से निर्मित है, लेकिन भ्रंश कगार है, हाँ ये सही है कि ये पश्चिमी घाट जो है एक भ्रंश कगार है, ठीक है ना। ये इसमें क्या है कि बीच बीच में फॉल्ट देखने को मिला है, भ्रंश देखने को मिलेगी, कुछ कुछ जगहों पे दरारें देखने को मिलेगी, है ना, बिल्कुल कंटिन्यूअस नहीं है, ठीक है ना। तो इसी तरीके से याद रखिएगा, जितने भी हिमालय श्रेणी, अरावली श्रेणी हो गया, ये श्रेणी, पश्चिमी घाट भी है, क्या है कि एक भ्रंशो उत्पन्न पर्वत माना जाता है, यानी कि भ्रंश कगार है ये, ठीक है। तो आप याद रखिएगा। तो ये क्या है, एक भ्रंशो उत्पन्न पर्वत है, तो यानी कि अपशिष्ट वाला तो बता दिया, अवशिष्ट क्या होगा, अरावली, मोड़दार में हिमालय, और इसमें क्या होगा, दक्कन ट्रैप के जितने भी एरिया हो जाएंगे दक्कन ट्रैप में, ये सब इसी में आ जाएंगे, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है, निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? अभी मैं बात ही कर रहा था और एक क्वेश्चन आ भी गया, पश्चिमी घाट। किसको? पश्चिमी घाट कहाँ से शुरू होता है? काठीवाड़, काठियावाड़ से लेकर जो कि गुजरात में है, जो कि गुजरात में है, और कहाँ तक जाता है? कन्याकुमारी, कन्याकुमारी तमिलनाडु, तमिलनाडु, और या कठियावाड़ से इसको हम लोग बोलते हैं मालाबार तट, ठीक है ना, मालाबार, मालाबार तट के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा ये सारा पूछा जा सकता है कि मालाबार तट किससे संबंधित है, पश्चिमी घाट से, तो पूर्वी घाटी से, तो पूर्वी घाटी से न होकर के पश्चिमी घाटी से है। और कोरोमंडल का संबंध कैसे है, तो कोरोमंडल का जो संबंध होता है, कोरोमंडल का संबंध जो होता है आपका पूर्वी घाट से। कहाँ से है? पूर्वी घाट से। तो ये इतना बात को याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है। प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी क्या होगी? ठीक है ना, प्रायद्वीपीय भारत की उच्चतम प्रायद्वीपीय चोटी क्या होगी, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी सब लोग बताइए, क्या अनाईमुड़ी, क्या दोदा बेटा, क्या महेंद्रगिरी, क्या नीलगिरी? नीलगिरी उसे कहते हैं जहां पे पश्चिमी घाट पश्चिमी घाट व पूर्वी घाट मिलते हैं, व पूर्वी घाट मिलते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम नीलगिरी के नाम से जानते हैं। महेंद्रगिरी जो होती है, ये महेंद्रगिरी पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। पूर्वी घाट की सबसे सबसे ऊंची चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है। दोदा बेटा ध्यान रखिएगा, दोदा बेटा नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। दोदा बेटा जो है नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी अगर ऊंचाई देखेंगे तो 2635 या 37 मीटर होता है, जबकि अनाईमुडी जो है अन्नामलाई पहाड़ी पे, एक नल्लामलाई है एक अन्नामलाई है, तो अन्नामलाई पहाड़ी पे स्थित सबसे ऊंची चोटी दक्षिण भारत की है, तो ये छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। कितना है? छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। तो अगर पूछा गया गया है क्वेश्चन में कि प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है, तो ध्यान रखिएगा सबसे उच्चतम पर्वत चोटी प्रायद्वीपीय भारत यानी दक्षिण भारत में, तो दोदा बेटा और अनाईमुडी में बड़ा कंफ्यूजन होता है। दोदा बेटा जो है यह नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, जबकि अनाईमुडी क्या है, नील अनाईमुडी क्या है पूरे दक्षिण भारत में क्या है सबसे ऊंची चोटी माना जाता है, ठीक है ना। अगर ये बोले दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी, तो आप लगाइएगा किसको? दोदा बेटा, जो कि नीलगिरी पर्वत की सबसे सर्वोच्च चोटी है। तो यहाँ से क्वेश्चन कई बार बना हुआ है, ये भी क्वेश्चन बना हुआ है कि उस स्थान को, उस स्थान का नाम बताइए जहाँ पश्चिमी घाट व पूर्वी घाट मिलते हैं, तो उसका नाम है नीलगिरी पर्वत। क्या है? नीलगिरी, ठीक है ना। नीलगिरी पे पश्चिमी और पूर्वी घाट आकर के मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, ये सारा एक्सप्लेनेशन मैं जो बता रहा हूँ ये नोट करते चलिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल क्या है। अभी मैं बात ही कर रहा था और यहाँ क्वेश्चन बन भी गया। मैं यहाँ बात कर रहा था, यहाँ क्वेश्चन बन गया। इसे कहते हैं नहले पे दहला मारना, है ना। तो देखिए पूर्वी घाट एक क्वेश्चन आपको फ्री में मिल गया, मिल गया कि नहीं मिल गया? तो अभी इसके बाद मैंने किया, कहीं दिख रहा है शिवराय पहाड़ी? नहीं, शिवराय पहाड़ी नहीं होगी भाई, ये तो तमिलनाडु साइड के एरिया का है। नंदा अन्नामलाई नहीं, अनाईमुडी है तो। पालनी, पालनी पहाड़ियाँ नहीं होगी, पालनी पहाड़ियाँ भी आपका यहाँ नहीं देखने को मिलती है। तो नीलगिरी क्या हो जाएगा? नीलगिरी, ठीक है। ये है सब दक्षिण भारत की, ठीक है ना। तो ये भी याद रखिएगा, सब जैसे जैसे क्वेश्चन आएगा सब हम जिक्र करते चलेंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियां निम्न में से कौन सी है? सबसे दक्षिण में पूछ रहा है ये ये एक पॉइंट नोट करिएगा, सबसे दक्षिणी भाग में है ना। तो सबसे दक्षिणी भाग में अगर देखें इसमें से है ना, तो क्या नीलगिरी है, कार्डम कार्डमम है, पालनी है, अन्नामलाई है ना। तो जो इलायची की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है, इलायची, इलायची के नाम के नाम से, इलायची की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। और ये है क्या, कार्डमम पहाड़ियां, ठीक है ना। तो ये भारत के सबसे दक्षिण में स्थित है ये पहाड़ी, और जिसको हम लोग कहते हैं कार्डमम पहाड़ी, और ये इलायची के लिए ज्यादा पहाड़ी है, फेमस है। तो क्वेश्चन बन सकता है इलायची के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहाड़ी कौन सी है, इलायची के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहाड़ी कौन सी है, तो याद रखिएगा कौन सी है, कार्डमम पहाड़ी है। चलिए बात करते हैं अगला। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। पूर्वी घाट का अभी मैं नाम बताया हूं, कहीं महेंद्रगिरी दिख रहा है तो लगा दीजिए, अगर महेंद्रगिरी दिख रहा है तो लगा दीजिए, लॉक कर दीजिए। पंचमढ़ी नहीं, पंचमढ़ी नहीं होगा। और ये कहाँ है, पंचमढ़ी के बाद महेंद्रगिरी, दोदाबेट्टा, ये तो नीलगिरी का है, अनाईमुडी नहीं, तो महेंद्रगिरी होगा। पश्चिमी घाट ना पूछ के पूर्वी घाट पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या होगा, महेंद्रगिरी। अब याद रखिएगा अगला क्वेश्चन, कार्डमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? अभी मैं बताया हूँ, क्या जम्मू कश्मीर में है जी? क्या ये जम्मू कश्मीर में है? नहीं, कॉमन सेंस लगाइए, दक्षिण भारत की ही है। तो क्या ये महाराष्ट्र है? महाराष्ट्र तो दक्षिण भारत में कहाँ से आ जाएगा, महाराष्ट्र तो ऊपर है। अब आप हिमाचल प्रदेश को भी काट सकते हैं, हिमाचल प्रदेश ऊपर है। तो ये तो कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन हो गया, इसमें तो बुद्धि लगाना ही नहीं है, सब तो ऐसे ही कट जाएगा। तो बचा क्या, केरल। क्या है, केरल। अगर केरल से तमिलनाडु भी दे दिया जाता तो मार सकते थे, लेकिन केरल जो है याद रखिएगा केरल पूर्ण रूप से है ना। तो चलिए आज के लिए बस हम लोग यहीं पे आपसे विदा लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस ज़्यादा रखे गए हैं आज, है ना। तो ऐसे ही हम लोग प्रैक्टिस सेट करते चले जाएंगे। देखिए लगातार हम लोग एक पे एक वीडियो लेके आ रहे हैं और काफ़ी अच्छे कंटेंट लेकर के आपके सामने आया जा रहा है। और चाहे आप जिस भी लेवल में बैठ जाइए, आपको यहाँ लेवल देखने को मिलेगा, है ना। चाहे आप छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, क्वेश्चन मिलेगा तो यहीं से देखने को मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ विथ एक्सप्लेनेशन भी बताया जाता है। एक क्वेश्चन हमारे यहाँ, हमारा जो क्वेश्चन होता है कराने का, एक क्वेश्चन से मैं दस क्वेश्चन, कम से कम छह क्वेश्चन तो मिनिमम देता ही हूँ। एक क्वेश्चन के बदले छह क्वेश्चन तो जोड़ लीजिए कितने क्वेश्चन है ना। तो ये याद रखिएगा। अब मिलते हैं अगले एपिसोड के लिए, तब तक के लिए आप इंतजार करिए, ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीवन का आनंद लेकर के आगे बढ़ते रहिए। चलिए, थैंक यू क्लास।